Integrity certificate का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Integrity certificate को हिंदी में सत्यनिष्ठा प्रमाण पत्र या ईमानदारी प्रमाण पत्र कहा जाता है और ये एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट होता है जो किसी भी व्यक्ति की ईमानदारी का सबूत होता है कि उस व्यक्ति ने आज तक जो काम किए हैं या पहले जिस कंपनी में काम किया है, सब चीज़ों को जांच करने के बाद उसको एक सर्टिफिकेट इश्यू किया जाता है कि इस आदमी का जो व्यवहार है वो ठीक ठाक है, उसने कभी कोई बेईमानी नहीं की है, कोई गलत काम नहीं किया है या उसका जो मॉरल कैरेक्टर है वो ठीक है। और इसका जो रीज़न है वो अलग-अलग हो सकते हैं, यानी कि किसी भी व्यक्ति का बैकग्राउंड चेक करने के बाद जो भी इंस्टीट्यूशन या अथॉरिटी होती है जो उस व्यक्ति का बैकग्राउंड चेक करते हैं वो उसको एक Integrity certificate देते हैं। और इसका इस्तेमाल गवर्नमेंट जॉब्स में भी किया जा सकता है, सिक्योरिटी क्लियरेंस के लिए भी किया जा सकता है। और कई बार गवर्नमेंट या प्राइवेट जॉब में कुछ ऐसी पोस्ट होती है जिसमें व्यक्ति का ईमानदार होना बहुत ज़रूरी होता है, तो इसलिए व्यक्ति का बैकग्राउंड जो है चेक किया जाता है कि ये व्यक्ति ठीक ठाक है, किसी कंपनी में इसने कोई गड़बड़ घोटाला तो नहीं किया है या पास्ट में इसका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड तो नहीं है। तो ये सब चेक करने के बाद अगर कोई व्यक्ति ठीक पाया जाता है, उसका सारी चीज़ें सही पाई जाती हैं, तो उसको एक Integrity certificate दिया जाता है, जिसके आधार पर जो है वो कोई सेंसिटिव रोल्स या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ या कोई ऐसी जॉब जिसके लिए इसकी रिक्वायरमेंट होती है वो पा सकता है। तो इसके बारे में और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।